दोस्तों, एक अच्छे लीडर की निशानी ये होती है कि वो वो चीज़ें देख सकता है जो बाकी के लोग उसके साथ रहते हुए नहीं देख सकते। इस वीडियो में आप Bill Gates का एक टेड टॉक देखेंगे कि जो कि 2015 में उन्होंने दिया था। और Bill Gates को हम सभी जानते हैं माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर के तौर पे, और हम सभी उनके फ़ैन या तो ज़्यादातर लोग होते हैं या फिर नहीं भी होते तो इम्प्रेस तो ज़रूर होते हैं। लेकिन इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो आप डेफिनेटली उनके भक्त बन जाएंगे, क्योंकि उनका जो विजन था वो हमें किस लेवल पे कोरोना से बचा सकता था, इस pandemic से बचा सकता था, वो आप इस वीडियो के अंत तक अगर रहें तो आप ज़रूर उनके भक्त ज़रूर बन जाएंगे। चलिए देखते हैं ये वीडियो जो उन्होंने 2015 में एक टेड टॉक के थ्रू दिया था। नमस्कार दोस्तों, जब मैं एक बच्चा था, जिस आपदा के बारे में हम सबसे ज़्यादा चिंतित होते थे वो एक न्यूक्लियर वॉर होता था। इसलिए हम अपने घरों के बेसमेंट में एक इस तरीके का बैरल रखते थे जिसके अंदर खाना और पीने का पानी पूरा अरेंजमेंट किया हुआ होता था। और अगर कभी भी न्यूक्लियर अटैक हो तो हमें नीचे जा कर के, अपने बेसमेंट में जा कर के बैरल से खाना और पानी की व्यवस्था करनी थी। दोस्तों, आज वर्ल्ड की तबाही का सबसे बड़ा खतरा ऐसा नहीं दिखता, इसके बजाय ये कुछ ऐसा दिखता है। अगर अगले कुछ दशकों में कुछ भी चीज़ 10 मिलियन से भी ज़्यादा अधिक लोगों को मार सकती है तो वो एक युद्ध के बजाय एक बहुत ख़तरनाक संक्रामक इन्फेक्शियस वायरस होने की संभावना ज़्यादा है। यानी मिसाइल नहीं बल्कि एक वायरस, एक पैथोजन। इसका एक कारण ये भी है कि हमने न्यूक्लियर चीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा निवेश किया है, बहुत इन्वेस्टमेंट किया है, लेकिन एक एपिडेमिक को, एक pandemic को रोकने के लिए, कोई प्रोसेस बनाने के लिए उसके अंदर कोई निवेश नहीं किया है, या फिर जो किया है वो बहुत कम है। यानी कि हम अगली pandemic के लिए तैयार नहीं हैं। चलिए इबोला का एग्जाम्पल लेते हैं, पिछले साल की बात है। मुझे यकीन है कि आप सभी ने इसके बारे में न्यूज़ में ज़रूर देखा होगा, बहुत सारे चैलेंजेस के बारे में सुना होगा।
मैंने पोलियो को हटाने वाली जो ट्रैक करने के लिए उपयोग की जाती है, उस केस एनालिसिस टूल के माध्यम से इसका बड़ा गहन अध्ययन किया। और जैसा कि हम सबने देखा, समस्या ये नहीं थी कि यहाँ पर प्रणाली की कोई कमी थी, जो ऐसी प्रणाली हो जो सही तरीके से काम कर सके, बल्कि समस्या ये थी कि हमारे पास कोई प्रणाली, कोई प्रोसेस था ही नहीं। यानी कि देखा जाए तो बहुत सारी कड़ियाँ गायब थी। हमारे पास महामारी विशेषज्ञों का, यानी एपिडेमिक के जो स्पेशलिस्ट्स होते हैं, उनका ऐसा कोई ग्रुप या कोई टीम नहीं थी जो जाने के लिए तैयार हो, जो चले जाते और देखते कि ये बीमारी क्या है, कितनी फैल गई है, कितनी फैल सकती थी। कागज़ों पर मामले की रिपोर्ट तो आ गई, लेकिन ऑनलाइन डालने से पहले बहुत देर हो चुकी थी और वो जो आंकड़े थे वो गलत थे। हमारे पास जाने के लिए कोई मेडिकल टीम तैयार ही नहीं थी। हमारे पास लोगों को तैयार करने का कोई तरीका भी नहीं था। और उस दौरान ये जो संस्था है जिसका नाम है मेडिकेंस सैंस फ्रंटियर्स, इसने जो वॉलंटियर्स हैं उनको ऑर्गेनाइज करने का बड़ा अच्छा काम किया। लेकिन फिर भी हम इन देशों में हज़ारों वर्कर्स को लाने की जो स्पीड थी हमारी, वो बेहद कम थी। और एक बड़ी महामारी के मामले में हमें सैकड़ों हज़ारों वर्कर्स की आवश्यकता होगी। वहाँ इलाज के तरीकों को देखने वाला कोई नहीं था, न कोई जांच करने वाला, कोई नहीं जानता था कि कौन से उपकरण का किस तरीके से उपयोग किया जाना चाहिए। एक उदाहरण के तौर पे हम जीवित बचे हुए लोगों का खून ले सकते थे, उसे प्रोसेस करके उसको प्लाज्मा के द्वारा लोगों की रक्षा करने के लिए वापस यूज़ कर सकते थे, लेकिन इसकी भी कोशिश नहीं की गई। तो दोस्तों, बहुत कुछ था जो गायब था और ये सारी चीज़ें देखा जाए तो एक वर्ल्ड के तौर पे हम फेल हुए हैं। ये एक वैश्विक विफलता है। अब आप कहेंगे डब्ल्यू एच ओ की भी तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। भाई देखिए, डब्ल्यू एच ओ को महामारी पर नज़र रखने के लिए फंड दिया जाता है, लेकिन इन चीज़ों को करने के लिए नहीं जिनके बारे में बात कर रहा हूं मैं। और ये आप अगर फिल्मों में देखेंगे तो ये काफ़ी अलग होता है। वहाँ पर कुछ खूबसूरत से दिखने वाले स्पेशलिस्ट्स होते हैं जो उनकी पूरी टीम होती है और वो अपनी जान की परवाह किए बगैर दुनिया को बचा लेते हैं, लेकिन वो फिल्मी दुनिया है। तैयारी में विफलता अगली महामारी को इबोला की तुलना में नाटकीय रूप से अधिक विनाशकारी होने का एक बेहद खतरनाक मौका दे सकती है, कहूँगा दे रही है। आइए मौजूदा वर्ष 2015 के दौरान इबोला के प्रसार को देखें, प्रोग्रेस को देखें। लगभग 10,000 लोग मारे गए और लगभग सभी तीन देश जहां ये लोग मारे गए वो पश्चिमी अफ्रीकी देश थे। इसके अधिक नहीं फैलने के तीन कारण हैं। पहला तो ये कि जो वॉलंटियर्स थे, जो हेल्थ के वॉलंटियर्स थे, उन्होंने बहुत जान लगा के काम किया। उन्होंने लोगों को ढूंढा और संक्रमण को रोका।
दूसरा रीज़न जिसकी वजह से ये ज़्यादा नहीं फैला वो है इस वायरस की जो नेचर है। इबोला हवा से नहीं फैलता है और आप जब तक इन्फेक्टेड होते हैं तब तक आप इतने बीमार हो चुके होते हैं कि आप बिस्तर पे पड़े होते हैं, तो वहाँ से आगे फैलने के चांसेस नहीं के बराबर हैं। और तीसरा और आखिरी रीज़न कि इबोला इतना फैला क्यों नहीं, क्योंकि ये शहरी क्षेत्रों में आया ही नहीं। अब इसको कह सकते हैं अब ये हमारी किस्मत थी, क्योंकि अगर ये बड़े तौर पे शहरी क्षेत्रों में पहुंच गया होता तो ये जो मामला आप देख रहे हैं ये बहुत बड़ी संख्या हो सकती थी। तो फ्रेंड्स, अगली बार हम इतने लकी शायद नहीं होंगे, क्योंकि अगर आप इन्फेक्टेड हैं तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप इन्फेक्टेड हैं और आप प्लेन पे चढ़ जाएंगे, ट्रेन में चढ़ जाएंगे, बस में चढ़ जाएंगे या फिर एक मॉल में चले जाएंगे। और ये सोचिए कितना खतरनाक हो सकता है, क्योंकि आप इन्फेक्टेड हैं और हज़ारों लोगों के बीच में घूम रहे हैं। ये जो वायरस की मैं बात कर रहा हूँ जो फ्यूचर में आ सकता है, ये इबोला की तरह एक नेचुरल pandemic एपिडेमिक हो सकता है, या फिर ये एक बायो टेररिज्म का भी प्रोडक्ट हो सकता है। और अगर ये ऐसा हुआ तो ये समझ लीजिए कि ये चीज़ों को हज़ार गुना ख़राब कर सकता है। रियलिटी में आइए हवा के माध्यम से फैले एक वायरस के मॉडल को देखें। उसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा, मतलब काफ़ी फ्लैशबैक में। 1918 में, 1918 में एक स्पेनिश फ्लू बहुत फैला था। तो ऐसे में आपको पता ही होगा कि उस महामारी से 30 मिलियन से अधिक लोग मारे गए थे। तो कहने का मकसद एक ही है कि ये एक बहुत ही गंभीर समस्या है, इसके लिए हमें चिंतित होना चाहिए। तो कैसे चिंतित होकर हम क्या करें? तो वास्तव में देखें तो हम एक अच्छा रिस्पॉन्स सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं। हमारे पास साइंस है, टेक्नोलॉजी है, उन सभी चीज़ों के प्लस पॉइंट्स हमारे पास हैं। हमारे पास जनता से, पब्लिक से जो जानकारी प्राप्त करने और उन जानकारी को प्राप्त करने के लिए जो सेलफोन्स हैं वो बहुत बड़ा टूल है। हमारे पास सैटेलाइट मैप्स हैं जिससे हम देख सकते हैं लोग कहाँ जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं। हमने बायोटेक्नोलॉजी में इतनी प्रगति की है कि हम एक पैथोजन को, एक वायरस को समझ करके उसका तोड़ एक वैक्सीन के रूप में समय रहते निकाल सकते हैं। इसलिए हमारे पास उपकरण तो हो सकते हैं, लेकिन उन उपकरणों को समूचे वर्ल्ड हेल्थ सिस्टम में डालने की अब ज़रूरत आ गई है और इसके लिए हमें तैयारी करनी ही पड़ेगी। मुझे लगता है दोस्तों कि सबसे अच्छा सबक तो यह है कि हम अपने आप को तैयार कैसे करें। यह हमें युद्ध की तैयारियों से सीखनी चाहिए। अब आप सैनिकों की अगर बात करें तो वो बिल्कुल तैयार रहते हैं। अगर उनको युद्ध पर जाना है तो वो बिल्कुल, अगर लास्ट मोमेंट पे भी बोला जाए तो वो तुरंत बॉर्डर पर भिड़ जाते हैं।
इसके लिए सेना के पास बहुत सारे युक्तियाँ होती हैं जिससे कि वो सैनिकों की तैयारियों को परखते हैं, उनकी ट्रेनिंग को जांचते हैं और तभी उन्हें सीमाएँ पर जाने के लिए छोड़ा जाता है। तो हमें भी एक आने वाली महामारी से निपटने के लिए बिल्कुल यही अप्रोच से तैयारी करनी पड़ेगी। तो बड़े मुद्दे क्या हैं? सबसे पहले हमें उन देशों में जहां की माली हालत हमारे देशों जैसी नहीं है, जो गरीब देश हैं, वहां की स्वास्थ्य प्रोसेसेस को स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है, जहां माताएं सुरक्षित रूप से बच्चों को जन्म दे सकती हैं, बच्चे अपने टीका लगवा सकें, ये हमें ऐसे सोचना पड़ेगा, क्योंकि ये वही जगहें हैं, ये वही देश हैं जहां पर हम इस आने वाली महामारी का प्रकोप देखेंगे। तो हमें एक मेडिकल रिजर्व कोर की ज़रूरत है जहां पर बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग दी जाए और जिनका स्पेशलिस्ट का एक बैकग्राउंड हो, जो जाने के लिए तैयार हो। और फिर हमें उन मेडिकल टीम्स को सेना के साथ भी जोड़ना पड़ सकता है, क्योंकि सेना के पास तेज़ी से आगे बढ़ना है तो सेना के पास पूरी इसका एक इक्विप्ड होते हैं वो उस काम के लिए, लॉजिस्टिक्स उनका बहुत स्ट्रांग होता है और सेना की इस अद्भुत क्षमता का हमें लाभ उठाना चाहिए। और तैयारी के लिए भी हमें सेना से सीखना चाहिए, जैसे मैं बात कर रहा था सिमुलेशन यानी जर्म गेम्स जैसी चीज़ों को हम करा सकते हैं, जैसे सेना करती है। सेना तो वॉर गेम्स करती है, हमें जर्म गेम्स करने होंगे। इससे यह हमें पता चलेगा कि कहाँ कहाँ गैप्स एग्जिस्ट कर रहे हैं और उन गैप्स को हम प्लग कर सकेंगे। पिछली बार संयुक्त राज्य अमेरिका में जो यूएसए है, वहाँ पर इसी तरीके का एक जर्म गेम 2001 में किया गया था और आपको बता दूं कि वो पूरी तरीके से फ्लॉप हुआ था और उस जर्म गेम में इंसान हार गए थे और जर्म का स्कोर वन था और लोगों का स्कोर ज़ीरो। तो लास्टली मैं यही कहना चाहूँगा कि हमें वैक्सीन्स और रोगों के उपचार के क्षेत्र में बहुत सारे प्रोग्रेस की, बहुत सारे रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत है। और एडिनो एसोसिएटेड वायरस जैसी कुछ बड़ी सफलताएं हैं जो बहुत तेज़ी से काम कर सकती हैं। अब आप कहेंगे इसके लिए क्या बजट हो सकता है, तो मेरे पास इसके कोई सटीक बजट तो नहीं है कि इसकी क्या लागत होगी, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जो संभावित नुकसान हो सकता है फ्यूचर में, उसकी तुलना में ये बहुत छोटी रकम होगी। अगर विश्व बैंक का अनुमान लगाएं तो दुनिया भर में अगर फ्लू जैसी कोई महामारी फैलती है तो वैश्विक धन जो है तीन ट्रिलियन डॉलर से भी कम हो जाएगा। और उससे भी बड़ी चीज़, हमारे आसपास लाखों मौतें होंगी। तो जो निवेश है सिर्फ महामारी से तैयार होने के लिए नहीं, बल्कि जो महत्वपूर्ण लाभ हैं वो भी हमें प्रदान करते हैं, जिसमें कि प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल और रिसर्च एंड डेवलपमेंट और जो गरीब देश हैं उनको सशक्त करना है, जिससे कि दुनिया ज़्यादा सुरक्षित बन सके। इसलिए मुझे ये भी लगता है कि यही हमारी प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि हम सबको एक बराबर तौर पे एक सशक्तिकरण कर सकें। तो ऐसे में घबराने की ज़रूरत नहीं है और हमें ढेर सारी मैगी इकट्ठा करके अपने अपने घरों में दुबक कर छुप जाने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये नहीं भूलना है कि समय नहीं है, अब तैयारी कर लेनी चाहिए। भले ही 2015 है, लेकिन आने वाले समय में ऐसा कौन सा वायरस हमें कब अटैक करे कोई नहीं कह सकता। तो वास्तव में अगर इबोला महामारी से एक पॉजिटिव चीज़ हम ले सकते हैं तो ये है कि हमें एक इनिशियल वार्निंग मिल गई है, एक चेतावनी मिल गई है, एक अलार्म मिल गया है। इसे एक वेकअप कॉल के रूप में लेना चाहिए। और अगर हम अभी से तैयारी शुरू कर दें तो अगली महामारी के लिए हम बिल्कुल तैयार हो सकते हैं। धन्यवाद।